हाय एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। मैं हूं Rahul Jaiswal एंड स्वागत करता हूं आप सभी का एक बार फिर हमारे यूट्यूब चैनल jrtutorials में। फ्रेंड्स, आज अगेन आपके सामने मैथ्स का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट lecture video लेकर आ गया हूं, जिसमें हम पढ़ने वाले हमारे नाइन्थ स्टैंडर्ड के लिए ज्योमेट्री सब्जेक्ट का, यानी कि जो मैथ्स का पार्ट टू होता है उसका एक नया चैप्टर, एक फ्रेश चैप्टर आपके लिए शुरुआत करने जा रहे हैं दोस्तों, जिसका नाम है चैप्टर नंबर फाइव क्वाड्रिलेटरल्स। बहुत सारे लोग का कंटिन्यूसली कमेंट आ रहा था कि सर ये वाला चैप्टर जो है स्टार्ट कीजिए। तो हमारा अलजेब्रा सब्जेक्ट में टोटल चार चैप्टर हमारे कंप्लीट हो गए। प्रीवियस जो लेक्चर्स था उसमें रेशियो एंड प्रपोर्शन जो चैप्टर था उसको हमने टोटली कंप्लीट कर लिया था। उम्मीद करता हूं आपने सभी ने वो वीडियोस जरूर से देखे होंगे। अगर आपने नहीं देखा है तो प्रीवियस वीडियोस प्लेलिस्ट सेक्शन में आपको मिल जाएंगे, आप वहां पे जाके चेक कर सकते हो। ठीक है दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं हमारे आज के lecture video की, जो कि है चैप्टर नंबर फाइव, एक नया चैप्टर है क्वाड्रिलेटरल्स। आज हम पढ़ने वाले हैं इसका लेक्चर नंबर वन। पहला लेक्चर है, पहला इंपॉर्टेंट चैप्टर होता है। हमेशा से मैं बोलता हूं दोस्तों कि जो पहला लेक्चर होता है वो कंसेप्चुअल लेक्चर होता है कोई भी चैप्टर के लिए। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हम लोग बात करेंगे कि क्वाड्रिलेटरल्स का मतलब क्या होता है। इसके पहले आपने एट स्टैंडर्ड में पढ़ा होगा, there are various types of quadratilatal, जो कि आपको मैं स्टार्ट में वही बताने वाला हूं बेसिक चीज कि quadratilatal क्या होता है, कौन कौन से टाइप के क्वाड्रिलेटरल्स होते हैं, ताकि आपको कुछ बेसिक चीज रिकॉल हो जाए एंड फिर हम लोग जाएंगे एग्जांपल्स की तरफ। ओके, तो let's start. आपने एक चीज नोटिस किया होगा, जैसे कि आपने बहुत बार ये देखा भी होगा कि quadratilatal जो होते हैं बहुत सारे टाइप के होते हैं, और बेसिक मीनिंग जो होता है ना quadratilatal का, जो हमारा चैप्टर का नाम है quadratilatal, बेसिक quadratilatal का मतलब क्या होता है, हैविंग फोर साइड्स। कोई भी चीज का अगर चार साइड्स दिए हुए हैं इसका मतलब वो quadratilatal है, लेकिन वो बहुत सारे तरीके से हो सकते हैं। Let's suppose अगर मैं एग्जाम्पल आपको बताऊं तो आपका जो quadratilatal हो सकता है वो एक रेक्टेंगल भी हो सकता है, करेक्ट है, उसके पास भी चार साइड होते हैं। आपका जो quadratilatal हो सकता है वो एक स्क्वायर भी हो सकता है, ठीक है, उसके पास भी चार साइड होते हैं। और बात करें और quadratilatal जो हो सकता है वो एक पैरेललोग्राम भी हो सकता है, ठीक है ना, पैरेललोग्राम ये आपने स्टडी किया होगा एट स्टैंडर्ड में, पैरेललोग्राम भी हो सकता है। आपका quadratilatal जो हो सकता है वो रोम्बस भी हो सकता है, ठीक है, जरूर से बताऊंगा मैं क्या होता है। अभी आपको मैं हर एक चीज का डायग्राम बना के बताऊंगा ताकि आप लोग को इजीली याद आ जाए कि क्या होता है एग्जैक्टली, ठीक है ना। तो ये तो बात हो गया रोम्बस की भी। एंड सेम चीज अगर हम बात करें कि जो quadratilatal होता है वो आपका रेक्टेंगल, रोम्बस, स्क्वायर और last but not the least एक और होता है जो कि होता है ट्रेपेजियम, ठीक है। तो ट्रेपेजियम भी होता है दोस्तों, आपने देखा होगा ये चीज। तो बहुत सारे ऐसे टाइप के एग्जांपल्स हैं जो हम लोग नॉर्मली बोल सकते हैं कि ये जो quadratilatal है वो इसमें हम लोग बोल सकते हैं। ओके, अब मैं बात करूंगा रेक्टेंगल। तो रेक्टेंगल की अगर हम बात करें दोस्तों, अगर मैं इसको बनाने की कोशिश करूं, let's suppose this is rectangle, ठीक है ना, इसको थोड़ा सा और लंबा खींच लेते हैं, ठीक है ना। रफ डायग्राम बना रहा हूं क्योंकि ये आपके सिलेबस में है नहीं अभी, ये सब चीज हमने एट्थ में पढ़ा हुआ है, बस आपको याद दिलाने के लिए हम बता रहे हैं यहाँ पे, ठीक है ना। तो डायरेक्टली मैं आपको सॉल्व एग्जांपल्स कराता नहीं तो, ठीक है। तो for example this is a rectangle, नाम दे सकते हो आप एबीसीडी, जो भी आपको नाम देना है। तो आपने एक चीज नोटिस किया होगा, रेक्टेंगल क्या होता है, इसमें अपोजिट साइड्स आर कॉन्ग्रुएंट, ये आपने देखा होगा, पैरेलल तो होता ही है लेकिन अपोजिट साइड्स आर कॉन्ग्रुएंट, अगर ऐसा चीज है तो वो रेक्टेंगल है। नोटिस कर सकते हो आप, ये जो साइड है एबी वो डीसी से कॉन्ग्रुएंट है और पैरेलल है, और एडी जो है वो बीसी से पैरेलल है और कॉन्ग्रुएंट है, करेक्ट है। तो if the opposite sides are congruent and parallel to each other then it is called as rectangle. ये आपका एक तरीके का quadratilatal हो गया। अब इसी को हम लोग अगर मैं बताऊं कि स्क्वायर क्या होता है, नेक्स्ट जो है हमारा, अगर मैं बात करूं स्क्वायर क्या होता है, तो इसी को मैं थोड़ा सा और रफ करके इसी में थोड़ा सा आपको मैं ये बता देता हूं इनोवेट करके, that is अगर मैंने इस तरह बना दिया, ठीक है ना, आपने देखा ए बी सी डी बना दिया, तो आप देख सकते हो ये चार साइड हो गए, ठीक है। तो इसको हम लोग बोलते हैं स्क्वायर। और इसमें क्या खूबी होती है कि इसमें चारों के चारों साइड का जो लेंथ होता है वो इक्वल होता है। आप देख पाओगे कि A B, B C, C D और ए डी, ये चारों के चारों क्या है, बराबर है। और ये सब चीज मैं आपको क्यों बता रहा हूँ, बहुत सारे लोग होंगे जिनको पता होगा ऑलरेडी ये चीज, बट आपको कुछ कुछ चीजें जो नहीं पता होगी या फिर आप भूल गए होंगे, तो इसके लिए आपको मैं रिकॉल करा रहा हूँ और कुछ भी नहीं। फिर हम लोग स्टार्ट करते हैं, डोंट वरी, बहुत ईजी होने वाला है। ओके, तो ए बी सी डी आपको समझ में आ गया। तो स्क्वायर के केस में क्या होता है कि अपोजिट साइड्स और congruent to each other, opposite sides angle जो होते हैं वो सेम होते हैं। यहाँ पे चारों के चारों एंगल आप देखोगे तो 90 डिग्री ही बनने वाले हैं। यहाँ पे चारों के चारों एंगल भी 90 डिग्री होंगे, चारों के चारों साइड्स भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं और चारों के चारों एक दूसरे को पैरेलल भी होते हैं। ये हो गया हमारा स्क्वायर। अब हम लोग बात करेंगे थर्ड केस जो कि होता है पैरेललोग्राम। तो पैरेललोग्राम का डायग्राम यहाँ पे बता के दिखाता हूँ। लेट सपोज आपने देखा भी होगा इस तरीके का डायग्राम, ठीक है, इस तरीके का कुछ डायग्राम होता है पैरेललोग्राम में, ठीक है। तो यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस किया होगा, अगर मैं नाम बताऊं ए बी सी डी, ठीक है, नाम अगर हम लोग लिख सकते हैं ए बी सी डी, तो यहाँ पे आपने एक चीज नोटिस किया होगा कि अगर अपोजिट साइड्स जो होते हैं एक दूसरे को पैरेलल होते हैं, अपोजिट साइड्स ही सिर्फ एक दूसरे को पैरेलल करते हैं और कोई भी साइड्स एक दूसरे को पैरेलल नहीं करेंगे। जैसे कि ए बी जो है वो सी डी को पैरेलल है, ए डी जो है वो बी सी को पैरेलल है। और ऐसे केस में क्या होता है, एक और चीज होता है कि अपोजिट एंगल्स भी एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होते हैं। पहली बात तो यह है कि अपोजिट साइड्स आर एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट, ठीक है ना, opposite sides are congruent to each other. And यहाँ पे एक और चीज बोल सकते हैं कि अपोजिट एंगल, ये वाला इससे कॉन्ग्रुएंट रहेगा, ये वाला इससे कॉन्ग्रुएंट रहेगा। तो ये केस में भी हम लोग बोल सकते हैं इट इज ए पैरेललोग्राम। और भी बहुत सारे प्रॉपर्टीज होती है यहाँ पे, डायगोनल्स भी एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, यानी कि एक यहाँ से एक यहाँ से, और दोनों का लेंथ जो होता है वो इक्वल होता है, यानी कि जो बीडी का लेंथ रहेगा और जो ये वाला एसी का लेंथ रहेगा वो डिफर तो करेगा, लेकिन एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं, ठीक है ना, 90 डिग्री का फॉर्मेशन करके जाएंगे। तो ये सब चीज मैं आपको बताने वाला हूं। ये तो हो गया हमारा बात पैरेललोग्राम का। रोम्बस भी आपको पता ही है, दैट इज एक तरीके का शेप होता है रोम्बस, ठीक है ना, इस तरह से आपका रोम्बस का शेप होता है। इसमें भी क्या होता है, अपोजिट्स जो चारों साइड्स होते हैं, सबसे पहले बात चारों साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ठीक है ना, ये चारों के साइड जो होते हैं वो कॉन्ग्रुएंट होते हैं, और साथ में जो डायगोनल्स होते हैं वो भी एक दूसरे को परपेंडिकुलर बाइसेक्टर होते हैं। यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं opposite angles are congruent. And same trapezium जो होता है, इसमें भी आपका सिर्फ एक ही साइड जो होता है वो पैरेलल होता है। यानी कि अगर मैं बात बताऊं कि लेट सपोज आपको मैं ड्रॉ करने की बताने की कोशिश करूंगा, ठीक है, जिसमें आपका सिर्फ एक ही साइड, ठीक है ना, इस तरह से कुछ आप बोल सकते हो, ठीक है, इसको हम लोग ट्रेपेजियम बोलेंगे। यहाँ पे क्या हुआ कि जैसे कि ये ऊपर वाला साइड है, ये और नीचे वाला साइड, ये दोनों एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट है और पैरेलल है, ठीक है ना, नॉट कॉन्ग्रुएंट सॉरी पैरेलल है एक दूसरे को, लेकिन ये और ये एक दूसरे को पैरेलल है क्या नहीं है, ये इधर जा रहा है, ये इधर जा रहा है। तो सिर्फ और सिर्फ एक ही अगर साइड पैरेलल होता है, एक ही जोड़ी, यानी कि एक पेयर ही कॉन्ग्रुएंट एंड पैरेलल होता है, तभी हम लोग उसको ट्रेपेजियम बोलते हैं। तो ये जो दोस्तों मैं बता रहा हूँ ये आप लोग के अभी है नहीं, जो आपका अभी करंट चल रहा है quadratilatal जो चैप्टर, इसमें आपको है नहीं, बस आपको नाम जानकारी के लिए दिया, दिया हुआ है। और बेसिक चीज आपका फर्स्ट पेज आप देखोगे पेज नंबर 57 में, तो ये बेसिक चीज दिया हुआ है कि क्या क्या होता है, आपको रिकॉल कराया जा सके कि क्या होता है स्क्वायर, क्या होता है रेक्टेंगल, ट्रेपेजियम। एंड मुझे लगता है आप लोग बहुत ज्यादा टैलेंटेड भी हो एंड बहुत सारे लोगों को ये पहले से ही आता होगा कि क्या क्या होता है रोम्बस में, क्या होता है पैरेललोग्राम में, ये सभी चीज आपको बहुत सारे कंसेप्ट पता होंगे। अगर नहीं पता तो आप लोग को ये बहुत बेनिफिट करेगा, क्योंकि ये जो साइड होता है इसको ट्रेपेजियम बोलते हैं, इसको रोम्बस बोलते हैं, ये आपका होता है पैरेललोग्राम, ये स्क्वायर होता है, रेक्टेंगल थोड़ा सा और लंबा होता है, तो ये आपको पता चल गया होगा। अब हम लोग चलते हैं डायरेक्टली कुछ टॉपिक्स के ऊपर, ठीक है। तो ये तो बेसिक हो गया जो कि हम लोग को ऑलरेडी पढ़ना था और हमने पहले भी पढ़ा हुआ है एट स्टैंडर्ड तक, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी हो गई पैरेललोग्राम की। अब मैं आपको कुछ थ्योरम पढ़ाने वाला हूं जो कि डायरेक्टली बताऊंगा, ठीक है। थ्योरम को प्रूफ करके नहीं बताऊंगा, लेकिन थ्योरम से हम लोग को क्या पढ़ने मिला यहाँ पे वो मैं बताने वाला हूं, जो कि दो चीजें प्रॉपर्टीज हम लोग को बताता है थ्योरम, तो उसके बारे में पढ़ेंगे एंड फिर आपको मैं सॉल्व एग्जाम्पल्स कराऊंगा, ठीक है। तो इसको पहले रफ कर लेता हूं। ये तो हम लोग ने बेसिक चीज पढ़ ली आज, जो कि पहले से ही पढ़ना चाहिए था हमें, एट में भी पढ़ना चाहिए था। जरूर से आपने ध्यान दिया होगा अगर एट में तो आपको ये चीज हंड्रेड परसेंट आ गया होगा, बट अगर नहीं ध्यान दिया होगा तो कोई बात नहीं दोस्तों, अब ध्यान देने की बारी है, अब मैं आ गया हूं तो आपको चिंता करने की जरूरत नहीं, आपको हर एक चीज पता चल जाएगी, तो टेंशन बिल्कुल नहीं लेना है। तो शुरुआत करते हैं हम लोग। नॉर्मली सबसे पहला जो थ्योरम है इसमें क्या बोला है, एक पैरेललोग्राम ड्रॉ करके बताया हुआ है, ठीक है ना। Let suppose I am drawing a parallelogram here, तो ऐसा होता है पैरेललोग्राम, इस तरह से दोनों साइड्स क्या होते हैं एक दूसरे को पैरेलल होते हैं, जिस तरह आप देख रहे हैं। नाम मैं लिख दूंगा यहाँ पे that is A B C D, ठीक है। यहाँ पे मैं देख रहा हूँ, ड्रॉ कर रहा हूँ, A B C D draw कर लिया, और यहाँ पे एक तरीके के डायगोनल्स यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है इस तरीके से, यहाँ पे जो है इस तरीके से डायगोनल जो है वो ड्रॉ किया हुआ है, ठीक है। चलो ड्रॉ कर लिया मैंने, ठीक है। अब यहां पे हमें जो स्टेटमेंट बोला है थ्योरम का, थ्योरम नंबर वन बोला है कि opposite sides and opposite angles of a parallelogram are congruent, ये हमने पहले से ही देखा हुआ है। लेकिन यहां पे हम लोग को एक चीज बताना है कि अपोजिट साइड्स, यानी कि अपोजिट साइड्स किधर है, डीसी एबी, यानी कि मैं कैसे लिख सकता हूं कि जो मेरा डीसी है वो कॉन्ग्रुएंट रहेगा एबी से, ये हो गया एक अपोजिट साइड, और दूसरा साइड क्या है एडी, तो एडी जो है वो मेरा कॉन्ग्रुएंट रहेगा किससे, बीसी से। तो हम लोग को एक चीज क्लियर हो गया कि अपोजिट साइड्स जो रहेगा are congruent to each other, are congruent, ठीक है। एक चीज मैंने लिख दिया कि डीसी एबी से बराबर था, करेक्ट है, डीसी एबी से बराबर था, एडी जो है बीसी से बराबर था, इसका मतलब क्या है, अपोजिट साइड्स आर कॉन्ग्रुएंट, ये मैंने एक चीज बता दिया। एंड सेकंड चीज इसमें बोला कि अपोजिट एंगल्स भी एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होते हैं यहाँ पे। तो आप एक चीज नोटिस करोगे यहाँ पे अपोजिट एंगल कौन से है, अगर हम बात करें ये एक एंगल है और एक ये एंगल है, तो लेट सपोज इसका एंगल एक्स होगा तो ये भी एंगल एक्स होगा, अगर ये वाई होगा तो ये भी वाई होगा। तो हम लोग इन शॉर्ट क्या बोल सकते हैं कि जो मेरा एंगल ए होगा, ये जो ए है angle A will be congruent to angle C and angle जो बी है वो कॉन्ग्रुएंट रहेगा डी के साथ, तो angle B will be congruent to angle D। क्यों हुआ दोस्तों ये चीज? क्योंकि अपोजिट एंगल्स जो होते हैं वो भी क्या होते हैं, कॉन्ग्रुएंट होते हैं, अपोजिट एंगल आर कॉन्ग्रुएंट, हम लोग ऐसा लिख सकते हैं। क्लियर है दोस्तों, समझ में आ रहा है आपको? बहुत ईजी तरीके से ये मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि अगर आपको कोई भी पैरेललोग्राम दिखता है, ठीक है ना, क्वेश्चन दिया हुआ है, डायग्राम बनाने बोला है, कोई भी पैरेललोग्राम दिखता है तो आपको दो ही चीज याद रखना है, इसमें अपोजिट साइड्स एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होते हैं और पैरेलल होते हैं, एंड सेकंड केस कि अपोजिट एंगल्स एक दूसरे को कॉन्ग्रुएंट होते हैं, जो कि आपको हेल्प करेगा कोई भी चीज का आंसर निकालने के लिए। क्लियर है दोस्तों? तो ये था हमारा पहला प्रॉपर्टी पैरेललोग्राम का, जो कि ऑलरेडी आपने पढ़ा हुआ है, बस यहाँ पे प्रूफ करके बोला था, लेकिन प्रूफ कभी आता नहीं एग्जाम में, that's why I am not explaining the proof to you. लेकिन डायरेक्टली जो हमें पढ़ना था, जो कि हमें बताना था कि यस हमको पता होना चाहिए कि अपोजिट साइड्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं, अपोजिट एंगल्स कॉन्ग्रुएंट होते हैं, ये हमने यहाँ पे आपको बता दिया। क्लियर है? अब एक और चीज है यहाँ पे सेम चीज कि पैरेललोग्राम में क्या होता है, डायगोनल्स जो होते हैं ना वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं ईच अदर, ठीक है ना, एक दूसरे को बाइसेक्ट करते हैं, तो वो भी आपको मैं बता दूंगा। तो इसके पहले मैं ये चीज रफ कर लेता हूं ताकि आपको मैं ये चीज बता सकूं प्रॉपरली। डायग्राम का यही रखूंगा मैं, ठीक है, डायग्राम यही रखता हूं ताकि दोबारा बनाने की जरूरत ना पड़े। एंड इसी से हम लोग, मैं आपको सेकंड वाला प्रॉपर्टी भी बता देता हूं जो कि थ्योरम नंबर टू है हमारा, ठीक है। तो थ्योरम नंबर टू के हिसाब से अगर हम बात करेंगे, यहाँ पे एक चीज हमको समझ में आएगा कि एक समझ लो ये दिया हुआ है, ठीक है। अब यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि इसमें क्लियर कट स्टेटमेंट बोला है कि diagonals of a parallel bisect each other. तो यहां पे मेरे को एक और डायगोनल बनाना पड़ेगा, यानी कि ये वाला इससे मैं ज्वाइन कर लेता हूं, ठीक है ना, एक ये डायगोनल है, एक ये वाला है। तो हम लोग यहां पे देख के बोल सकते हैं यस कि कोई भी पैरेललोग्राम में जो डायगोनल्स दोनों होते हैं वो एक दूसरे को बाइसेक्ट करके जाते हैं। तो इन शॉर्ट जो हमारा सेगमेंट होगा, यानी कि इसको मैं अगर ओ नाम दूं तो इसमें मेरा जो सेगमेंट होगा डी ओ, डी से लेके ओ जो रहेगा वो ओ से लेके बी तक क्या होगा, कॉन्ग्रुएंट होगा, ये चीज हम लोग बोल सकते हैं। यानी कि क्लियर कट ये ये चीज हम लोग को क्या पता चला कि अगर मेरा ये दोनों एक दूसरे को बाइसेक्ट करके जा रहे हैं, यानी कि जो भी इसका लेंथ होगा वो हाफ हो जाएगा, ठीक है ना। लेट सपोज इसका यहां से यहां तक 10 सेंटीमीटर था, तो अगर मैंने इसको बाइसेक्ट किया तो बीच में से बाइसेक्ट होके जा रहा है, ये बीच का पॉइंट है ओ, तो उसका आधा हो जाएगा। तो लेट सपोज अगर ये 10 था तो आधा कितना हो जाएगा, 5 हो जाएगा, ये 5 हो जाएगा। वैसे ये 10 होगा तो ये भी 5, ये 5 हो जाएगा, यानी कि जो मेरा लेंथ है डी से लेके ओ उतना ही लेंथ रहेगा ओ से लेके बी, करेक्ट है। तो सेम चीज यहां पे भी लागू होगा, ए से लेके ओ तक का जो भी डिस्टेंस रहेगा, ए ओ जो भी डिस्टेंस रहेगा वो भी सेम रहेगा ओ से लेके सी तक का, हम लोग बोल सकते हैं ये चीज क्लियर है। तो यही था हमारा थियरम और कुछ नहीं था इसमें, बस यही बताना था कि अगर कोई भी पैरेललोग्राम में डायगोनल्स एक दूसरे को क्रॉस करके जाते हैं तो जो लेंथ होता है डायगोनल्स का वो लगभग इक्वल होता है दोनों साइड, यानी कि ये और ये इक्वल, ये और ये इक्वल। क्लियर है फ्रेंड्स? तो यही था हमारा प्रॉपर्टीज एंड थियरम। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको समझ में आ गया होगा, हंड्रेड परसेंट आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अब यहाँ पे कुछ सॉल्व एग्जांपल्स है, ये मैं आपको करा देता हूँ सॉल्व, ताकि आप लोगों को जो भी कंसेप्चुअल नॉलेज अब तक आपने पढ़ा हुआ है, जो मैंने आपको अभी बताया, पहले का जो भी आपको मालूम है उसी के बेस पे है, तो आपको हंड्रेड परसेंट समझ में आ जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं हमारे पहले सॉल्व एग्जाम्पल की। तो इसको रफ कर लेते हैं, फिर आपका जो क्वेश्चन नंबर वन है, एग्जाम्पल नंबर वन सॉल्व एग्जांपल्स का, उसको यहाँ पे मैं ले लेता हूँ, ठीक है। तो आप जरूर से टेक्स्ट बुक रखो अपने पास, पेज नंबर 61 पे एक बार चेक कर लेना। पेज नंबर 61 पे आप नीचे देखोगे तो सॉल्व एग्जांपल्स दिया हुआ है, इसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करते हैं। क्वेश्चन नंबर वन, ठीक है। तो क्या बोला है क्वेश्चन में आप देखोगे तो क्वेश्चन में ये दिया है कि quadratilatal PQRS, PQRS दे दिया है, जो कि बोल दिया है आप लोग को ये पैरेललोग्राम है, यानी कि एक पैरेललोग्राम दे के रखा है। तो मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले डायग्राम को ड्रॉ कर लेता हूँ साइड में कहीं पे, ठीक है, थोड़ा सा और टेढ़ा बनाता हूँ, ठीक है, ओके। तो let's draw the parallelogram here, इस तरह से कुछ पैरेललोग्राम होगा, ठीक है।
चलो इस प्रकार मैंने क्या कर लिया, पैरेललोग्राम को ड्रॉ कर लिया। क्या नाम बोला है पैरेललोग्राम का, पी क्यू आर एस। तो नाम लिख देता हूं मैं पी क्यू आर एस। आप लोग भी इसको थोड़ा सा साइड में बनाना ताकि आप लोग सॉल्व कर पाओ, या फिर पहले भी बनाओगे कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो पी क्यू आर एस मेरा डायगोनल दिया हुआ है, यानी कि सॉरी पैरेललोग्राम दिया हुआ है। ये तो हम लोग को पता चल गया कि P Q R S is a parallelogram. चलो ठीक है, ओके। और क्या बोला है यहाँ पे कि पी एस जो है वो 3.5 है, ठीक है ना, सेंटीमीटर वगैरह कुछ दिया नहीं है कि यूनिट क्या है उसका वो दिया नहीं है, लेकिन पी क्यू 3.5 वाला है। पी क्यू किधर है, ये वाला, यानी कि ये जो पार्ट है वो 3.5 है, लिख दिया मैंने 3.5, ठीक है। दूसरा चीज बोला है कि पी एस 5.3 है, पी एस किधर है, ये वाला जो लेंथ है वो 5.3 दिया हुआ है, लिख दिया मैंने। और क्या बोला है कि एंगल क्यू जो है 50 डिग्री है, तो एंगल क्यू जो है ये वाला डिग्री, ये वाला एंगल जो है 50 डिग्री होगा, ठीक है, ये हम लोग को दे दिया। तो हमें पूछा है find the length of remaining side and measure of remaining angles, मतलब जो बचे हुए साइड है, ये साइड बच गया, ये साइड बच गया, इसका हम लोग को वैल्यू निकालना है और जो बचे हुए एंगल्स है उसका वैल्यू निकालना है। बहुत सिंपल है फ्रेंड्स, हम लोग निकाल सकते हैं। कैसे निकालेंगे आप बस ध्यान से देखते जाओ, हर चीज का सोल्यूशन है अपने पास, तो टेंशन मत लेना बिल्कुल, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग सबसे पहले जो गिवन दिया हुआ है लिख लिया, और क्या निकालना है मुझे, क्या निकालना है, क्यू आर निकालना है, लिख देता हूं क्यू आर, क्या निकालना है और आर एस, और क्या निकालना है, angle P, angle S, angle R, ये हम लोग को निकालना है, is equal to question mark. ये सभी चीज तो निकालना है, इसके लिए मैंने क्वेश्चन मार्क कॉमनली डाल दिया कि ये सब चीज हमें कैलकुलेट करना है। ओके, ये तो चीज मुझे पता चल गया, ठीक है ना। अब एक और चीज होता है दोस्तों, हमें पता है कि अगर मेरा ये जो quadratilatal है जिसका नाम है पी क्यू आर एस, ये अगर एक पैरेललोग्राम है, पी क्यू आर एस क्या है, इज अ पैरेललोग्राम, हम लोग यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है ना, इट इज ए पैरेललोग्राम। तो हम लोग एक चीज बोल सकते हैं, एक प्रॉपर्टी हमने पढ़ा था, एट्थ में भी पढ़ा था और यहाँ पे भी आपको मैं स्टार्टिंग में जब बता रहा था तो ये प्रॉपर्टी बताना भूल गया। ये एक चीज होता है कि कोई भी पैरेललोग्राम में एंगल्स जो होते हैं ना एक दूसरे के बाजू में, ठीक है, दिख रहा है, ये जो एंगल्स है ना एक दूसरे के बाजू में, ये होते हैं सप्लीमेंट्री टू ईच अदर, यानी कि एंगल क्यू और एंगल पी जो होंगे इसको प्लस करके कितना आएगा, 180 डिग्री आएगा। ये एक प्रॉपर्टी होती है, ठीक है ना, ये आपने पहले एट्थ में पढ़ा होगा और नहीं पढ़ा होगा दोस्तों, मैंने एट्थ के ऊपर जब वीडियो बनाया था सेम ऐसे एक चैप्टर है वहां पे, जस्ट शायद कुछ एक डेढ़ हफ्ते पहले वीडियो डाला था, उसमें मैंने एक्सप्लेन किया हुआ है प्रॉपरली कि क्यों होता है वो सब चीज, तो आप वहां से भी वो वीडियो रेफर कर सकते हो। अगर नहीं रेफर करना है कोई बात नहीं, आप एक बार चेक कर लो, आपको हेल्प मिलेगा। नहीं है तो डायरेक्टली मैं वही चीज आपको बता रहा हूं कि यहाँ पे जो एंगल्स होते हैं एक दूसरे के बाजू में, जिसको एडजेसेंट एंगल बोलते हैं, तो एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं, एक दूसरे को सप्लीमेंट्री होते हैं, या फिर आप बोल सकते हो इंटीरियर एंगल जो होते हैं वो एक दूसरे को सप्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। तो हम लोग क्लियर कट बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो एंगल पी होगा, एंगल क्यू जो है एंगल पी के साथ अगर प्लस करूंगा मैं, angle Q plus angle P will be equals to 180 degree. क्यों होता है? क्योंकि जो एंगल्स होते हैं अंदर के वो क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं। तो हम लोग लिख सकते हैं because of interior angle, interior अंदर के जो एंगल्स होते हैं, इंटीरियर एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, ठीक है ना, सप्लीमेंट्री आप पूरा ऐसा लिख देना, ठीक है, पूरा प्रॉपरली लिख देना, मैंने जगह नहीं है इसके लिए मैंने पूरा नहीं लिखा, ठीक है, इंटीरियर एंगल्स आर सप्लीमेंट्री पूरा प्रॉपरली लिख देना, ठीक है। अब ये हो गया। अब सेकंड चीज आप क्या बोल सकते हो यहाँ पे कि एंगल पी और क्यू को प्लस किया, पी क्यू को प्लस करके 180 आता है। क्यू का मुझे पता है कितना है, 50 दिया हुआ है, तो क्यू की जगह पे मैं लिख दूंगा 50 डिग्री प्लस एंगल पी मुझे मिल जाएगा यहां से, ठीक है। तो angle P will be equal to 180 minus 50, जो कि आ जाएगा आपका 130 डिग्री, करेक्ट है, आ गया। तो एंगल P का वैल्यू मिल गया आपको 130 डिग्री, करेक्ट है, मिल गया ना। एक चीज मुझे मिल गया कि एंगल जो P है, P वाला मुझे मिल गया, P कितना मिल गया, अ, 130 डिग्री, ठीक है। अब आपने एक और प्रॉपर्टी पहले से पढ़ा हुआ है, क्या प्रॉपर्टी पढ़ा है कि in case of parallelogram opposite angles are also congruent. तो अपोजिट एंगल्स कॉन्ग्रुएंट है तो Q का अपोजिट एंगल क्या है, S, तो एंगल S भी क्या हो जाएगा, angle S will be equal to angle Q। Q और S दोनों सेम होंगे तो angle S will be equal to angle Q, जो कि होगा S मुझे पता है कितना दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है देखो S, क्वेश्चन में देख लेते हैं हम लोग, सॉरी एंगल Q हमें दिया हुआ है, माफ कीजिएगा, एंगल S निकालना है हमें और एंगल S अपोजिट है इसका, तो एंगल Q 50 है तो ये भी 50 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि एंगल 50, एंगल Q 50 डिग्री है तो एंगल Q के बराबर ही होगा angle S, because opposite angles are supplementary, sorry opposite angles are equal not supplementary, ठीक है, Q और S दोनों इक्वल होंगे, ठीक है ना, अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट। तो हम लोग बोलेंगे कि ये 50 है तो ये भी 50 होगा, तो हम लोग लिख सकते हैं कि angle S will be equal to angle Q is equal to 50 degree. ये हमारा एक और आंसर मिल गया, यहां से एंगल S भी निकल गया, टिक कर लिया। अब हम लोग को एक और पता है कि P हमने अभी अभी निकाला, P कितना निकाला 130 डिग्री, तो ये अगर 130 डिग्री है तो ये भी 130 डिग्री हो जाएगा क्योंकि ये भी अपोजिट एंगल है। तो हम लोग बोल सकते हैं कि एंगल P जो होगा इक्वल होगा एंगल R से, तो एंगल R कितना मिल गया हम लोग को, कहां गया एंगल P कितना निकाला था हमने अभी 130, तो ये भी हो जाएगा 130 डिग्री, ठीक है। तो हम लोग क्लियरली लिख सकते हैं कि angle R is equal to 130 degree. Reason आप लोग लिख सकते हो यहाँ पे कि अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, ऐसा आप लिख सकते हो, लिखना जरूरी होता है रीजन कभी कभी, नहीं तो एग्जामिनर कभी कभी मार्क्स कट कर सकता है। तो अपोजिट एंगल्स कॉन्ग्रुएंट है इसलिए होता है। यहां पे भी आप लिख सकते हो सेम चीज कि अपोजिट एंगल आर कॉन्ग्रुएंट, ऐसा आप लिख देना, प्रॉपरली आप लिखोगे तो ज्यादा बेटर है। अपोजिट एंगल्स आर कॉन्ग्रुएंट, ये चीज हो गया 100%। उम्मीद करता हूं कि ये चीज क्लियर हो गया। अब बात कर लेता हूं यहाँ पे और एक चीज, ये तो हमने एंगल्स निकाल लिया, angle P, angle S, angle R भी निकाल लिया, अब मुझे साइड निकालना है, ठीक है। तो एक और चीज हमने पढ़ा है दोस्तों, पैरेललोग्राम के केस में क्या होता है कि अपोजिट साइड्स जो होते हैं ना वो भी कॉन्ग्रुएंट होते हैं। तो अपोजिट साइड्स अगर कॉन्ग्रुएंट होते हैं तो ये PQ का 3.5 दिया हुआ है, PQ का ही है ना, तो PQ का 3.5 है तो अगला जो है उसका अपोजिट में SR भी होगा 3.5। तो हम लोग एक चीज बोल सकते हैं कि एंगल, सॉरी नॉट एंगल, यहाँ पे साइड की बात हो रही है, तो साइड मेरा PQ जो है वो 3.5 दिया है, तो हम लोग बोल सकते हैं देयरफॉर साइड जो है मेरा <coughs> क्या नाम है, SR, तो साइड मेरा SR है, <coughs> तो ये क्या हो जाएगा, side SR will always equal to 3.5, ये भी 3.5 ही होगा। क्यों होगा? क्योंकि we know that opposite sides are congruent, ये हमें पता है, हमने पहले से पढ़ा है। तो अपोजिट साइड्स कॉन्ग्रुएंट है, दैट्स वाई अगर ये 3.5 था तो ये भी 3.5 होगा। तो हमने एक और आंसर निकाल लिया कि साइड SR जो है वो भी 3.5 होगा। एंड एक और लास्ट चीज बच गया, दैट इज एस आर निकाल लिया हम लोग, एस आर मतलब आर एस, सेम वही चीज है ना, एस आर लिखो आर एस लिखो एक ही बात है। अब एक ही बच गया क्यू आर, क्यू आर किधर है, ये वाला, तो पी एस हमें दिया हुआ है, पी एस जब 5.3 है तो उसके अपोजिट में क्यू आर है, तो ये 5.3 होगा तो ये भी 5.3 होगा। तो हम लोग एक और चीज लिख सकते हैं कि साइड जो है मेरा Q R is equal to side P S, ये भी इससे सेम ही होगा, क्यों होगा, ये भी अपोजिट साइड्स क्या होते हैं, अपोजिट साइड्स आर कॉन्ग्रुएंट, ये भी हम लोग लिख सकते हैं, ठीक है, अपोजिट साइड्स क्या है, कॉन्ग्रुएंट है। तो देयरफॉर हम लोग क्या लिख सकते हैं कि जो साइड क्यू आर होगा वो पी एस के बराबर है, तो पी एस कितना है 5.3, यहाँ पे लिख दिया हमने 5.3 आ गया आंसर, करेक्ट है दोस्तों। उम्मीद करता हूं कि ये चीज आपको क्लियर हो गया होगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने आपको एक्सप्लेन किया है कि जो मेरा एस आर था 3.5 था तो वो भी 3.5 होगा, ये 5.3 था ये भी 5.3 होगा। तो हमने इस प्रकार से जितने भी साइड्स हमें पूछे हुए थे रिमेनिंग साइड्स वो हमने निकाल लिए, जितने भी एंगल्स रिमेनिंग बचे हुए थे वो हमने निकाल लिए। एंड पूरी उम्मीद करता हूं दोस्तों कि आप लोगों को ये चीज अच्छे से 100% जो है समझ में आ गया होगा। अब आप देखोगे इसी प्रकार से हम लोग को एक और क्वेश्चन पूछा हुआ है कि एक quadratilatal, आप देखोगे पेज नंबर 62 में, तो ये मैं आप लोग के लिए होमवर्क दे रहा हूं दोस्तों, क्योंकि आज हमने ऑलरेडी बहुत सारे कंसेप्चुअल नॉलेज आपको दी है एंड साथ ही मैं आपको बताया किस प्रकार से हम लोग कोई भी पैरेललोग्राम के ऊपर अगर एग्जाम्पल आए तो आप लोग सॉल्व कर पाओगे। तो इसी तरह से एक और एग्जांपल है पैरेललोग्राम के ऊपर ये, इसके लिए मैं आपको होमवर्क दे रहा हूं क्योंकि मैं चाहता हूं आप इसको सॉल्व करके दिखाओ, भले सॉल्व करके दिया हुआ है टेक्स्ट बुक में, लेकिन आप लोग इसको कोशिश करो बिना देखे सॉल्व करने की, क्योंकि कंसेप्ट क्या है मैं आपको बता देता हूं यहाँ पे कि पैरेललोग्राम बोला है एबीसीडी है, ए हमारा फोर एक्स प्लस थर्टीन दिया हुआ है, D five x minus twenty two दिया हुआ है, ठीक है। तो दो एंगल यहाँ पे दिए हुए हैं और जो रिमेनिंग एंगल है बी और सी हम लोग को निकालना है। तो अगर ए दिया है तो ए का अपोजिट में सी है तो आप निकाल सकते हो, वो भी सेम हो जाएगा, ठीक है। और उसके हिसाब से हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा जो कि हम लोग निकाल सकते हैं। तो फोर एक्स प्लस थर्टीन हमारा ए है, ठीक है। तो पहले एक्स निकाल लो, क्योंकि हम लोग को पता है कि कोई भी एंगल्स जो होते हैं ए और डी बाजू बाजू के एंगल्स क्या होते हैं, एक दूसरे को सप्लीमेंट्री होते हैं। ये अभी हमने देखा था कहां गया, दैट इज ये वाला इंटीरियर एंगल सप्लीमेंट्री होते हैं। तो ए और डी जो था फोर एक्स प्लस थर्टीन और फाइव एक्स माइनस ट्वेंटी टू, ये दोनों को प्लस करके is equal to one eighty हो जाएगा, तो वहां से आपको एक्स मिल जाएगा, तो एक्स आपका ट्वेंटी वन आ गया। उसी प्रकार आप ए का और डी का एंगल निकाल सकते हैं और ए के अपोजिट में जो सी है उसका डायरेक्टली निकल जाएगा, डी के अपोजिट में बी है तो उसका डायरेक्टली निकल जाएगा। तो दोस्तों मैंने ये चीज आपको ओरली एक्सप्लेन क्यों किया, क्योंकि मैं चाहता हूं दोस्तों कि ये जो एग्जांपल है ना, एग्जांपल नंबर टू जो कि आप पेज नंबर सिक्सटी टू पे देखोगे ऊपर की तरफ, ये आप लोग करो, क्योंकि ना मैं चाहता हूं कि आप जब प्रैक्टिस करोगे ना तो आपको एक अलग से खुशी महसूस होती है और आप लोग जब उसको सॉल्व करके आंसर करेक्ट निकालोगे ना हंड्रेड वन परसेंट आपको बहुत ही अच्छा लगेगा और आपको ऐसा लगेगा यस मैं भी कर सकता हूं, मैं भी अच्छे से सॉल्व कर सकता हूँ और अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकता हूँ। तो ये मैं आप लोग को होमवर्क दे रहा हूँ दोस्तों एग्जाम्पल नंबर टू, क्योंकि आने वाला जो लेक्चर है हमारा नेक्स्ट लेक्चर जो है अपना लेक्चर नंबर टू जो होगा उसमें मैं आपको प्रैक्टिस सेट नंबर 5.1 ये 100% कराने वाला हूं, जो कि बहुत मजा आएगा करने में। तो आपको बस करना है हमारे अगले लेक्चर का इंतजार, ताकि हम आपको प्रैक्टिस सेट नंबर 5.1 जो है करा सके। तो आज के लिए यहाँ पे मैं इतना ही स्टॉप करूंगा आज का लेक्चर को। तो कैसा लगा है हमारा आज का lecture video दोस्तों, प्लीज हमें कमेंट करके बताना है। आप लोग के लिए एक नया चैप्टर और आप लोग का जो डिमांड था कि quadratilatal ही लो सर, तो वो डिमांड को फुलफिल करने के लिए मैं लेकर आ गया हूं आपके लिए बेहतरीन लेक्चर quadratilatals का। तो उम्मीद करता हूं कि आपको अच्छा लगा है। तो ये वीडियो आपका जैसा भी लगा है ना, सजेस्ट जरूर से करना। सजेशन जो होता है, आपकी राय और सजेशन बहुत इंपॉर्टेंट होती है, तो जरूर से कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आए दोस्तों, यूजफुल लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने सारे फ्रेंड्स लोग के साथ, फटाफट से शेयर करो, रिलेटिव्स को शेयर करो, बता दो कि यहाँ पे एक नया चैप्टर quadratilatal जो है स्टार्ट हो चुका है सर की तरफ से, तो फटाफट से शेयर कर देना। एंड दोस्तों अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर देना, ताकि जब भी हम लोग वीडियो लेकर आएंगे आप लोग को नोटिफिकेशन मिलती रहेगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे अगले वीडियो में। ये वीडियो देखने के लिए thank you and good bye.